Hello friends, मैं Raj Tribhuvan आपको फिर से एक बार english grammar के कुछ ट्रिक्स बताने आया हूँ। And here we are going to see what are the verbs. ऐसे कौन से वर्ब्स है जो फ्यूचर टेंस को बताते हैं, एक्सप्रेस करते हैं फ्यूचर टेंस को, फ्यूचरिटी को एक्सप्रेस करते हैं ऐसे कुछ वर्ब्स। नो, इसमें मीन्स ग्रामर सीखने में एक बहुत ही अच्छी बात ये होती है कि आपको मैथमेटिक्स के जैसे ग्रामर सीखना चाहिए। जैसे मैथ्स में कोई दूसरी बात नहीं होती है, but you need to go for logic, more logic, more logic and more logic. इसी तरीके से english grammar को भी सीखा जाता है। तो english grammar को सीखने की क्या बातें हैं, किस तरीके से इसे सीखना चाहिए, चाहिए कैसे हमेशा के लिए हमारे लॉजिक का, हमारे तर्क का, हमारी पढ़ाई का और हमारी सूझबूझ का हिस्सा बन जाए, इसके लिए सारी तैयारी हम आजकल कर रहे हैं। तो हम देख रहे हैं वर्ब्स एक्सप्रेसिंग फ्यूचर टेंस, और आज का हमारा टॉपिक है कैसे simple present tense फ्यूचरिटी को या फ्यूचर को एक्सप्रेस करता है। Now see, simple present tense हमें पता है is used for showing the habits, present habits. उसका नाम ही क्या है? सिंपल प्रेजेंट। मैं जाता हूँ, मैं आता हूँ, मैं खाता हूँ, मैं मिलता हूँ, मैं पढ़ाई करता हूँ, मैं न्यूज चैनल देखता हूँ, एंड जो भी करता हूँ, जो बातें रिपीटेडली होती है, ऐसी रिपीटेडली होने वाली बातों के लिए हम यूज करते हैं simple present tense. ओके, लेकिन इसके साथ ही simple present tense कभी-कभी फ्यूचर को भी बताता है ना। वो simple present tense फ्यूचर को बताता है, यही बात सीखने के लिए तो हम इस चैनल को देख रहे हैं। सो how is that, हम इसमें देखते हैं दैट, uh, जब कोई फ्यूचर इवेंट नो फिक्स्ड हो जाती है कैलेंडर में, when the future event is fixed in the calendar और एन ऑफिशियल टाइम टेबल, इस बात को हमें याद रखना है कि कोई ऐसी बात, कोई ऐसी घटना जो टाइम टेबल में, ऑफिशियल टाइम टेबल में या हमारे, अ, स्केड्यूलिंग में या हमारे कैलेंडर में फिक्स है, ऐसी बात को बताने के लिए हम कह, अ, यूज करते हैं, अ, simple present tense. लेकिन उसका मतलब हमें निकालना होता है फ्यूचर टेंस में। जैसे The Rajdhani Express leaves for Kolkata at five in the evening. The Rajdhani Express ये चल रही है, राजधानी एक्सप्रेस चल रही है। द राजधानी एक्सप्रेस लीव्स, छूटती है, नो कि आ, राजधानी एक्सप्रेस कोलकाता से आ, कोलकाता के लिए शाम को पाँच बजे निकलती है, नो निकलती है, निकलेगी, नो क्या कैसा होना चाहिए कि जो कोलकाता के लिए जाने वाली ट्रेन है, राजधानी एक्सप्रेस है, वो निकलेगी शाम को पाँच बजे। लेकिन ऐसा ना कहते हुए क्या कर दिया गया इसको, leaves for Kolkata at five o'clock in the evening. No, so five in the evening is what is a scheduled time, is an official time, means it has been given in the official timetable. ये कैलेंडर में फिक्स है, उनके जो कैलेंडर है, उनका जो भी टाइम टेबल है, उनका जो भी स्केड्यूलिंग है, इसमें ये बात फिक्स है कि राजधानी एक्सप्रेस जो है कोलकाता के लिए जाने वाली वो शाम पाँच बजे रोज जाती है। सो that is what जाएगी। कहना क्या चाहते हैं वो कि राजधानी एक्सप्रेस कोलकाता के लिए जाएगी, लेकिन यहाँ पर हम कैसे कह रहे हैं, लिव्स, जाती है, जाती है, नो। जैसे कोई आ, कोलकाता के आ, कोलकाता के लिए किसी को जाना है फॉर एग्जांपल, और वो किसी से पूछ रहा है कि भाई राजधानी एक्सप्रेस कब निकलेगी, उन्होंने सवाल क्या पूछा है कि राजधानी एक्सप्रेस कोलकाता के लिए कब निकलेगी, तो जवाब देने वाला क्या कह रहा है, जवाब देने वाला कह रहा है कि राजधानी एक्सप्रेस शाम को पाँच बजे निकलती है। Rajdhani Express leaves for Kolkata at five in the evening. It is so simple as such कि जबकि हमारे सेंटेंस के स्ट्रक्चर में simple present tense है, लेकिन हमारी समझ में फ्यूचर है। Now there are two things, एक है सेंटेंस का स्ट्रक्चर फॉर्म, लेकिन फंक्शन क्या है, फ्यूचर फंक्शन है। जैसे दूसरी बात है, our annual examinations begin next Monday. Now next Monday क्या दर्शाता है, फ्यूचर दर्शाता है। आवर एनुअल एनुअल एग्जामिनेशंस, ये हो गया सब्जेक्ट का पार्ट, बिगिन शुरू होती है, नो नेक्स्ट मंडे से शुरू होगी, जबकि दिमाग में क्या छपा है कि नेक्स्ट मंडे हमारी एनुअल एग्जाम्स शुरू होगी, लेकिन ऐसा न कहते हुए हम स्ट्रक्चर में क्या यूज कर रहे हैं, we are using the structure of simple present tense का स्ट्रक्चर यूज कर रहे हैं, no. So using that simple present tense structure, there in this sentence gives us the idea that yes, simple present tense का इस्तेमाल भी किया जा सकता है फॉर शोइंग फ्यूचर।
क्योंकि यहाँ पर जो स्पीकर है, बात करने वाला है, उसका कोई कंट्रोल नहीं है इन एक्शंस को लेकर। जैसे राजधानी एक्सप्रेस निकलेगी, इसके ऊपर उसका कोई कंट्रोल नहीं है, या फिर मंडे के दिन एग्जाम शुरू होगी, इस पर भी बोलने वाले का कोई कंट्रोल नहीं है। वो ऐसा भी कह सकते थे, कैसा? The Rajdhani Express will leave for Kolkata at 5 in the evening, no problem, और our annual examinations will begin next Monday. लेकिन ऐसा न कहते हुए इस बात को हमें समझना चाहिए कि there are certain words, they show the future and we understand that here they are not talking on, uh, the habits, the regular actions, the cyclic actions, but here the talk is about the future of the leaving of a train and, uh, beginning of an examination as such. Okay. और इतना आप समझ गए होंगे ज़रूर। हम आगे बढ़ते हैं present tense in time clauses, और कभी-कभी टाइम क्लॉजेस में हम PRESENT TENSE का भी इस्तेमाल करते हैं। In time clauses it is not common to use the future tense. Instead we use either the simple present or the perfect, uh, present perfect tense. Time का जो क्लॉज होता है, टाइम का क्लॉज शुरू होने की कुछ बातें होती है, जैसे टाइम क्लॉज शुरू होने में कौन-कौन से वर्ड्स होते हैं, when, before, after, as soon as, while, that, until, the moment that, इस तरीके के कुछ वर्ड्स हैं। No, these are the words, they are used in time clause. Time clause में इनका इस्तेमाल होता है, आपको पता है there are some adverbial clauses, no, so in one of the adverbial clauses is time clauses. तो टाइम क्लॉजेस की शुरुआत जो होती है, उसकी बिगिनिंग हम कैसे पहचानते हैं कि ये टाइम क्लॉजेस है? हम इस तरीके से पहचानते हैं कि ये टाइम क्लॉजेस है because there are words like this, जैसे when, when जब, you know जब, कब, नो बिफोर उसके पहले, या आफ्टर उसके बाद, या एज सुन एज जैसे ही। तो these are the words, these words give us the hint of time and so they form the time clauses. और इन टाइम क्लॉजेस में हम फ्यूचर को लेकर बात करते हैं जनरली, लेकिन स्ट्रक्चर हमारा होता है इधर simple PRESENT TENSE और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। ऐसे कैसे देखते हैं, लेट अस सी। ये सेंटेंस देखते हैं हम। We shall play chess, we shall play chess after we have finished the dinner. We shall play chess after we have finished the dinner. तो जब हम हमारा डिनर खत्म कर लेंगे, खत्म कर चुके होंगे, you know, हमने जब हमारा, देखो we have finished the dinner का प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में नेचुरल मीनिंग क्या होगा, लॉजिकल मीनिंग क्या होगा, ग्रामेटिकल मीनिंग क्या होगा, हमने डिनर खत्म कर दिया है।
Okay, ये इसका क्या है, इसका मीनिंग है। जैसे कि ट्रांसलेशन अगर हम करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, जो बातें हम कर चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं, फिनिश कर चुके हैं, तो what we say, we have finished our dinner, हमने हमारा डिनर खत्म कर लिया है, you know. लेकिन यहाँ पर मतलब क्या हो रहा है, फिर से देखते हैं इस सेंटेंस को। We shall play chess after we have finished dinner. जब हम डिनर खत्म कर लेंगे तब हम चेस खेलेंगे, उनको ऐसा कहना है। Exactly the speaker wants to convey the message this way कि we shall play chess after we have finished dinner. You know, अगर दोनों को तोड़कर अगर से उसकी, आ, अंडरस्टैंडिंग करने लग जाएँगे, उसका ट्रांसलेशन करेंगे, तो क्या हो जाएगा, we shall play chess, हम चेस खेलेंगे। एंड, uh, टाइम क्लॉज का जो वर्ड है वो न लगाते हुए अगर हम कहेंगे we have finished our dinner, हम डिनर खत्म कर चुके हैं, हमने डिनर, डिनर ले लिया है, तो हमने डिनर ले लिया है ऐसा नहीं कहना चाहता है यहाँ पर, because of that time clause, the introduction of the word that forms. ऐसा वर्ड है, ऐसा लिंकर है वो कि वो क्या करता है, फॉर्म करता है टाइम क्लॉज को। इसमें कौन सा वर्ड है ऐसा, after. We shall play chess after we have finished dinner, और we will go to Mussoorie immediately after the summer vacations begin. No, तो इसका ट्रांसलेशन कैस-, कैसा होगा, हम मसूरी जाएँगे इमीडिएटली आफ्टर, जैसे ही, इमीडिएटली में फौरन बाद, कब, किसके फौरन बाद, जैसे ही छुट्टियाँ लगेगी, हमें समर वैकेशंस हमारी शुरू होगी, हम जाएँगे, या शुरू होगी, no summer vacations will begin, ऐसा नहीं कहा जा रहा है। कैसे कहा जा रहा है यहाँ पर, we will go to Mussoorie immediately after the summer vacations begin. Summer vacation begin होते ही हम जाएँगे मसूरी। तो instead of using the word like will और shall in the time clause, we use either present tense, simple present tense जो यहाँ पर दूसरे सेंटेंस में यूज किया है, the summer vacation begin, और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो हमने पहले सेंटेंस में यूज किया है, after we have finished, uh, our dinner. तो after we have finished our dinner is what, is a time clause, no, adverbial clause of time. इसके लिए इस तरीके से इसे यूज किया जाता है। <clears throat> इसमें दूसरी बात है that is more importantly to be seen, future continuous tense को भी हमें समझ लेना चाहिए। मीन्स इसी के साथ हम इसको खत्म करते जा रहे हैं। So what is future continuous tense? Future continuous tense का मतलब ऐसे होता है कि एक एक्शन फ्यूचर में शुरू होगी, ओके, और तब वो चलती रहेगी। जैसे for example, very simple example I am taking, at this time tomorrow, means इस वक्त कल, कल इस वक्त, नो, एट दिस टाइम, अभी क्या टाइम हो रहा है, जैसे चार बज रहा है, at this time tomorrow we shall be flying to Paris, we shall be flying to Australia, okay. तो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया है कि इस वक्त हम ऑस्ट्रेलिया के लिए उड़ रहे होंगे। इसका मतलब क्या है, फ्यूचर में वो जो एक्शन है वो चलती रही रहेगी। Generally we use present continuous tense. जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, I am teaching you, you are learning, you know, I am making a video, you know, YouTube video बना रहा हूँ, मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ, I am trying to interpret things, तो मैं कुछ कर रहा हूँ। जैसे प्रेजेंट में जब हम कोई चीज़ कर रहे होते हैं तो we use present continuous tense. इसी तरीके से फ्यूचर में हमें दिमाग में लेना पड़ेगा कि मैं कल क्या कर रहा हूँ इस वक्त, तो I shall, I will be sleeping, मैं सो रहा हूँगा। You know, इसका ट्रांसलेशन अजीब होता है कि हम उड़ रहे होंगे, इस वक्त हम ऑस्ट्रेलिया के लिए उड़ रहे होंगे, ओके, या आई विल बी स्लीपिंग, इस वक्त मैं सो रहा होऊँगा। अगर तुम मुझे ग्यारह बजे फ़ोन करोगे तो I am damn sure कि आई विल बी स्लीपिंग, तो मैं तुम्हारा फ़ोन नहीं उठा पाऊँगा। No, what is that, at this time और at eleven o'clock at night tonight, at eleven o'clock tonight I will be sleeping, मैं सो रहा होऊँगा। मीन्स फ्यूचर में एक्शन क्या रहेगी, will be continued, so that is called the future continuous tense as such. इसी तरीके से हम बहुत सारी बातें कर सकते हैं, कह सकते हैं। Another is the thing that future perfect continuous tense. अब आप समझ जाओगे कि फ्यूचर में कोई एक्शन है वो खत्म हो चुकी होगी। And such are the things of this futurity, future tense. तो फ्यूचर टेंस को कुछ इन इस तरीके से हम पढ़ सकते हैं। फ्यूचर टेंस के लिए नॉट नेसेसरी कि आप सिर्फ और सिर्फ विल और शैल का इस्तेमाल करेंगे। फ्यूचर टेंस के लिए नॉट नेसेसरी आप विल बी का इस्तेमाल करेंगे। फ्यूचर टेंस के लिए आप कभी-कभी फ्यूचर बताने के लिए आप कभी-कभी simple present tense का भी यूज कर सकते हो। फ्यूचर बताने के लिए आप कभी-कभी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फ्यूचर बताने के लिए कभी-कभी आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का भी इस्तेमाल करना पड़ता है। सो दिस इज व्हाट, जैसे कि I am going to Mumbai tomorrow, मैं मुंबई कल जा रहा हूँ। जा रहा हूँ मीन्स व्हाट, जाऊंगा। नो, इसमें आपको हमेशा इस बात को समझना चाहिए, फॉर्म एक होता है फिर भी फंक्शन उसका दूसरा हो सकता है। यहाँ पर हम फॉर्म कौन सा यूज कर रहे हैं, I am going to Mumbai, present continuous का फॉर्म यूज कर रहे हैं, लेकिन मैं फंक्शन उसका क्या बताना चाहता हूँ, मेरा मेरे दिमाग में मैसेज क्या है, कल जाऊंगा। नो, सो जा रहा हूँ का मतलब क्या है, कल जाऊंगा, not that action is now happening, अभी वो एक्शन नहीं हो रही है। और फिर हम कल से देखना शुरू करेंगे मॉडल ऑक्सिलरीज। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ही ज़्यादा फंक्शनल चीज़ है, बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल यूसेज है इसका, और हमारी पूरी English की जो ताकत है इसमें हमें देखने मिलती है। तो ज़रूर अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, ज़रूर लाइक करें, कमेंट बॉक्स में लिखें कि whether you like the channel, the video or not, what are your expectations from this uh, YouTube channel, और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। एक अच्छा काम कर ले आप, और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूले, ताकि सबसे पहले इसकी नोटिफिकेशंस आपको आती रहेगी, क्योंकि हम इसके साथ ही साथ लाइव स्ट्रीमिंग के लिए भी जाने वाले हैं, जहां पर मीन्स आपको बड़ा मज़ा आएगा। That the learning of grammar is a wonderful thing, it is not a dry one as such. ये बहुत ही uh, रुक्ष बात नहीं है, बहुत ही बोरिंग चीज़ नहीं है, ये बहुत ही वंडरफुल थिंग है। बस आप अपना इंटरेस्ट कितना बरकरार रखते हो इसके ऊपर ये सारी बातें बनी रहेगी। So wish you all the best for your studies, keep watching our channel. Thank you very much.